तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ Kurkuri भिंडी रेसिपी। देखिए, मैंने किस तरीके से अच्छे से बेसन Kurkuri भिंडी बनाई है। यहाँ पास इसके लिए ली है मैंने भिंडी। इसको अच्छे से धो लेना है और कपड़े से पोंछ लें, साफ़ कपड़े से। फिर मैं इसको एक भिंडी को जो छोटा साइज़ है उसको चार भाग में कटिंग की है और जो बड़ा है उसको दो भाग में कटिंग करके उसको चार भाग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से और पतला पतला कटिंग कर लेना है और अगर बीज बड़ा है तो उस बीज को निकाल देना है। देखिए इस तरीके से मैंने सारे भिंडी को अच्छे से कटिंग कर ली है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी बेसन। बेसन की क्वांटिटी को आप भिंडी की क्वांटिटी के हिसाब से डालें कि पूरे साइड भिंडी में जो बेसन है अच्छे से लग जाए। देखिए यहाँ पास मैंने आधा कटोरी के करीब बेसन इस्तेमाल की है। फिर मैं इसमें डालती रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, जीरा पाउडर। मैंने थोड़ा सा खड़ी जीरा भी डाल दी है। ये है चिल्ली फ्लेक्स। अब चाहे तो लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं, मैंने चिली फ्लेक्स डाली, थोड़ा सा ऑर्गेनो भी डाल दे रही हूँ। फिर मैं इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, अमचूर पाउडर। देखिए इस तरीके से सभी को डालकर अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ हाथ की मदद से। फिर इस तरीके से हल्का मैश करने के बाद इसको 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। देखिए इसको ढककर मैं 10 मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ। 10 मिनट बाद इसमें देखिए हल्का इसमें क्या आ जाता है, नमक वगैरह डाले रहते हैं तो पानी आ जाता है, तो इसको और एक दो बार अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे बेसन अच्छे से भिंडी में लपेट जाता है इस तरीके से। देखिए अब ली है मैंने कढ़ाई, फिर मैं इसमें डाल दूँगी तेल। इस तरीके से मैंने तेल डाल ली है। देखिए कढ़ाई में जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, देखिए तेल को अच्छे से गर्म करेंगे।
तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो मैं इसमें भिंडी को ऐड करती हूँ। देखिए, डालते समय बेसन को हल्का एक बार नीचे हाथ की मदद से हल्का हिलाते हुए डालना है ताकि मीडियम बेसन ही चाहे जो चिपका है वो ज़्यादा एक्स्ट्रा नीचे का नहीं लेना है। देखिए, आप सभी को डालकर इसको अच्छे से क्रिस्पी कुरकुरी होने तक अच्छे से पकाएँगे तेल में, फ्राई करेंगे मतलब। देखिए, फ्लेम को पहले हाई रखना है, फिर जैसे हल्का फ्राई होना शुरू हो जाएगा उस फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। जैसे जैसे भिंडी अच्छे से फ्राई होते जाएगी इसका कलर चेंजेस होते जाता है। सेक फ्राई करते समय यह ध्यान रखना है कि एकदम ज़्यादा भी नहीं सेकना है, नहीं तो पतला रहता है और बेसन हल्का तो जला जला भी आ सकता है, इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए फ्राई करना है। अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए, मैं दिखा दे रही हूँ पास से कितने अच्छे से फ्राई हो गया है भिंडी। जब भिंडी को इस तरीके से निकाल लेते हैं तो गैस का फ्लेम बंद कर दें या फिर कम कर दे रहे हैं, नहीं तो जो बेसन है नीचे तेल में वो चलने लग जाता है, जैसे तेल ख़राब होता है। देखिए, अब मैं बाकी के और जो बचे हैं भिंडी उसको डाल करके अच्छे से फ्राई कर लूँगी सभी को। इस तरीके से मैंने सारी भिंडी को डाल करके इसको अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। चम्मच की मदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं, ताकि तेल में डूब जाए सभी अच्छे से। देखिए, इस तरीके से इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है और कम समय में भी बन जाता है। अगर आप चाहें तो आप अपने हिसाब से जो मसाला है उसको भी डाल सकते हैं। देखिए, इस तरीके से अच्छे से ये भी फ्राई हो गया है। मैं सभी को अच्छे से एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ।
इस तरीके के झाल, झारा का ही इस्तेमाल करें तो एक साथ निकल जाता है अच्छे से। देखिए कितनी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल रही हूँ। देखिए मैं दिखा रही हूँ पास से। आप चाहे तो इसे ऊपर से जलजीरा पाउडर वगैरह डाल करके भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए ये चाट मसाला, जलजीरा पाउडर ऊपर से डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी।